जहिन जय भारत में रेबल श्रधानन निर्मला जी आज का जो विशे हो आपके उपर है आप हमारी वित्मंत्री हैं फानांस मिनिस्टर है और मैं आपका टीवी के एक प्राइवेट चैनल में दिये गए इंटर्विव के उपर लेख रहाता और उसके उपर अपनी कुछ प्र मैं मुझे बहुत दुख हो रहा है कि पता निया आपने एक आउनमिस के पढ़ाई कैसे करी होगी आप जानते हैं मैं लोर का मतलब क्या है इसकार्थ आपको पता है मैं लोर एक से कार्ट मैं आट से 10,000 रुपे कमाता है मैं पूरे साल में 1,20,000 रुपे उससे आप कौन से क वो अपने बच्चों को आपके so-called इतने अच्छे government-aided education schools में पढ़ाएंगे, government-aided hospitals से उनके चिकिस्ता करवाएंगे, और आपके इतने अच्छे अच्छे आधुनिक facilities जो पिछले 7 यर से BJP government प्रवाइड कर रही है, वाएम इंडिया में, हम वर्ल्ड में बहुत अच्छे ranking में आ रहे हैं, जैसे कि BJP का ग्राफ बताता है, वास्ते लिखता क्या है, वो तो हम लोग जानते हैं, मैंने भी वोट किया, लगातार दो बार वोट किया, लेकिन मैं आप जैसे नेता हूं कि जब सुनता होना मैं, speeches, और आप लोगों के आकड़ आपके जो data bank, आप ये data bank क नहां से लाती है मैं, ये सोच कि मैं बहुत सर्प्राइज रहता हूं मैं, आपने बोला 6 लाक निवनता में, 18 लाक मैक्सिमम मैं, 18 लाक समझते हैं आप मैं, 18 लाक क्या होता है मैं, 18 लाक तो मैं एक अच्छे का से MBA का package नहीं है अनम मैं, पर अनम का, वो भी top institute में पढ़के आपके so-called colleges से जो बच्चे निकलते हैं MBAs, B-Tech आप जानते हैं कि package कहां से start होती है मैं, तो इसका मतलब ये सब lower middle class में आते होंगे आपकी इसाब से, so-called good MBAs, so-called good B-Techs and M-Techs, ये तो lower middle class से आते होंगे मैं, higher वाले कौन होते होंगे मैं, highly rich people, highly rich industrialists, upper middle class तो फिर आस्मान में रहने हैंगो, जमीन पर रहेंगे ही नहीं, अपने आकड़े ठीक कीज़े मैं, देस एक मुश्किल दोर से घुजर रहा है, आप किस तरह की statement दे रहे हैं, आपने उस दिन बोला मैं, मुद्रा लोन में, हमने इतने इतने लोगों को दिया, हमने बुनकरों को दिया, मैं आप आपको मैं चैलेंज करता हूं, निर्मला सितारमनची, हम ओफिशली चैलेंज यू, चैलेंजिंग यू मैं, हंडिड यूथ लेके मैं आपके पस आने को तैयार हूँ, जो ग्राजवेट सें, पोस्ट ग्राजवेट सें, आप मुझे ये बताएं, कौन से ब्रांच से आप ये लोन देंगे मैं, मैं आपके पस ले आता हूं मैं, और मैं नतमस्तक हो जाओंगो, क्योंकि जब आप सौ को देंगे, अगला एक लाख यूथ मेरे साथ तैयार होगा मैं, केवल टीवी में आके ऐसे इंट्रिव्यूस मत दीजाएं मैं, आप लोग अपने घरों में सेवा है या नोखरी है, मेरे स्पीचिस बेसिकली मैं, कभी होते नहीं है, मैं लिख के कभी नहीं लाता है मैं, जो मेरी खुद की फिलिंग से, मैंने अपने नाम में रेबल शब दीजाएं क्योंकि जो गलत है मैं तो बोलूँगा मैं, I have the right to express my views, आप मुझे बताएं मैं, मैं, politics, राजनीती, is it, ये सेवा है मैं या नोखरी है, अगर सेवा है तो मैं आप लोग तंकों मत लीजे मैं, और pension मत लीजे, इतनी high salary आप लोगों की, इतनी facilities है मैं, telephone calls की facility, AC की facility, बिजली की facility, driver की facility, high class train की facility, flights की facility, petrol की facility, मत लीजे मैं, आप आईए, lower middle class family की तरह life को spend कीज अगर आप सेवा करना चाहती है मैं, और अगर ये नोकरी है मैं, politics, अगर राजनीती आप लोगों के लिए नोकरी है मैं, तो इसका कोई educational map dund होगा न मैं, कोई education criteria तो होगा, मोधी जी मैं आप से question पूछना चाहता हूँ कि ऐसा कौन से degree ले लिया मैं, नीरमला सितारीमंड जी ने, जो आप एक पहले इनको आप defense minister बनाते हैं, चन्द महिनों के बाद आप इने ministry of finance दे देते हैं, अरे defense सो हमारी शक्ती परिक्षन की बात है, it is about our valor, it is about our strength, it is how much mentally fit we are, how much physically tough we are, how can you give a position, both the position to a same person, are they eligible for the same post mem, sir क्या ये दोनों same post के लिए eligible होते हैं क्या, मुझे लगा था कि आपने का था अच्छे दिन आएंगे तो ठीक, आप criteria को बदलेंगे, sir आपने तो criteria नहीं बदला, आपने तो दूसरे दलों के नेताओं को अपने party में लेके आगे, उनक के गदारों को गोली मारो, बड़ी अजीब बाते, highly educated हैं, क्रिकेटर हैं वो शायद, BCC IK हैं, और तो रमिशा के पुत्र, जो वो secretary बन जाते हैं, लोगों के उपर आपनों को बड़ा अच्छा लगता है, आपकी IT टीम के ज़्यादा तर लोग, राहूल गांधी को पपू पपू कपू करके बुलाते हैं, देखे मैंने एक बास सीखा है, अगर आपको हसना है ना, तो सब के साथ आसे, if you want to laugh, laugh with others, don't try to laugh at others, it doesn't show your good politics, it shows the political when it data, अभी प्रियंका गांधी जीने बसों के इंतिजाम किया, तो बहुत सारा हुआ मजग गया, कि भई, ये गाड़ियों टेम्पो हैं, वो हैं, फलाना है, ठेका है, अरे सर, आप दोजार बसे लगा दीजे न, चलो उन्होंने आटो दे दिये, टेम्पो दे दिये, पर उनको कुछ फिलिंग तो रहा, वो दे तो रहें, आप लगा दीजे, दोजार गबर ले, चाराजार बसे, किसने रोग रखा अच्छा देखें, मैंने नितिन गड़करी का भाशन सुना, टीवी में, ये लास्ट वीक की बात है सर, उन्होंने का सोदे सी अपना हूँ, चलिए सर, अपना लेते हैं, पर मुझे बताएं, मेक इन इंडिया, और मेड बाइ इंडिया, इन दोनों का डिफरेंस आपके मिन कोई एक मिनिस्टर मुझे दे सकता है, गया, मेक इन इंडिया है क्या सर, आप जमीन देते हैं, सैमसंग को, जमीन देते हैं, ओपो को, वीवो को, चाइनीज कंपनी को, साउथ कोरियन कंपनी को, वो आ के अपना प्लांट लगाते हैं, इंडियांस को हाईर करते हैं, और उस आप मेकडॉनल्स की तरह एक आउटलेट बना लेते सर। 25 रुपय का बर्गर बेशने बला भी लाखो करोरो रुपए डॉलर्स में कनवर्ट करके इंडिया से लेके जा रहा है। आप छोड़िए मोबाइल फोंट्स तो बहुत बड़ी बात है 20-20-50-50-50-1000 की बात है आप बर्गर बनवा दीजे सर। आप ब्रेट्स बनवा दीजे। रेवन्यू यहाँ जनरेट करवा दीजे सर। मेड इन इंडिया कर दीजे। वाट इस मेंक इन इंडिया सर। आप कहते स्वादेशी अपना फॉरेंड की कमपनी को आप जमीन एलोट कर रहे हो राइट और आपके तो चाइना का बहिश्कार कर दो आप मुझे बता दे बीजेपी के कौन से नेता के पास इंडिया वालों का फोन है सर। और बीजेपी छोड़ी किसी भी पार्टी का माउट पीस नहीं हूं सर क्योंकि मुझे देखा गया है मैं देखता हूं यह चीज अगर मैं आपके पॉलिटिकल किसी फैलियर के बारे में बात करूं तो लोग तुरंद बोलेंगे भाई यह तो कॉंग्रेस का अधमी है इस वेरी चीप सर इट साउंड वेरी चीप ठीक है सर आपसे प पॉजिशन कोई पर्चीज कर ले रहे हैं आप लोग जोती रादितिस इंदिया का अपने पर्चीज कर लिया सर बुरा लगेगा सर सुनने में ऐसी क्या घुट्टी देजी सर एक जटके में एंपी की गवर्मेंट जो है वो क्लैप्स कर जाती है वो भी उस दौर में जब क चिस सरी को लोग डाउन कर दिया एक मीना तक आप नमस्चे ट्रम की तैयारियां करवाते रहें सर वोट इस डिस सर जूटी शान का हमें क्या करना है सर अज सबसे पहले आप अपने नेताओं को बोलें कि वो कुछ भी बोलें ना टीवी में हेल्प तो आप करना नहीं मेरी गसीट के लिए जा रही है तो वो जबाब देती है कि राहूल गांदी को वहां नहीं बैटना चाहिए राहूल गांदी को जाना चाहिए अरे राहूल गांदी को जो करना चाहिए आपको क्या करना चाहिए गवर्नेंस आप की है सेंटरल में आप हैं पिछले साथ साल से क्या सर बाखी लोगों का क्या सर प्रवासी मजदूर छोड़ी है प्रवासी क्या होता है सर सब भारत ये मजदूरी तो है हर पूरा देश तो वाईसे भी मजदूरी कर रहा है सर पूरा देश मजदूरी कर रहा है आप जितना ग्रोथ दिखा दो सर ग्रोथ क्या वो तो लोग के घर में आके देखो, बैंक एकाउंड में आके देखो, कि पैसे हैं किन के पास, और किन के पास नहीं है, मैं एक रिक्विस्ट करूँगा सर आपको, आप अपने मिनिस्टर्स को काइंडिक इंस्टरक्शन दें, कि वो कुछ भी वक्तिप में ये बहुत बुरा दौर है सर इस बुरे दौर में कम से कम स्टेट्मेंट्स अच्छे दें कुछ अच्छा करना सके तो अच्छा बोली ले लोग तो अपना करी लेंगे न सर सडक में बच्चा मर जा रहा है मावाप उसे कैरी कर रहे हैं इससे परिपया मेरा वीडियो उन तक पहुंचाएं और उनको बोलें कि पॉपोजिशन इसलिए कमजोर है किवल एक कारण है क्योंकि इन पॉलिटिकल ग्रूप्स के जितने भी लोग होते हैं न सर जो सो कॉल प्रदेश प्रवक्ता होते हैं शाद वो बहुत कमजोर हैं सांबित पात्र से कैसे बहांस करना है मुझे ख़ड़ा की जीए सर मैं बताता है है hiç स्वांबित 5 पात्र से क्या बात करनी है data के सबस्मिरति रानि के जाथ बात करना है मैं करूग उब that उनका क्या एजुकेशन कॉलिफिकेशन था जो उन्हें सिख्षा मंत्री बना दिया गया था आप CBSC का हैंड मेरे पास बहुत मुद दें सर देश के करेंट मुद दें और सर चिंता मत किज़ेगा मुझे आपसे कुछ हेल्प नहीं चाहिए सर प्लीज financially मुझे आपसे कोई हल्प नहीं चाहिए आपके पार्टी से तो कम से कम कुछ भी नहीं चाहिए मेरे दोस्तों अगर आप ये वीडियो देखते हैं प्लीज शेयर कीजे मैं चाहता हूँ कि एक बार मंच पे आने का मौका मिले सर और अरनव गुष्वामी जी आप जो जिनको बुलाते हैं दूसरे गुरूप के लोगों कर बोलते हैं इट इस माई शो इट इस माई शो गॉड़ डामिट इफ इट इस यॉर शो वाई रिक और पीपल मैं जबाब दीजे मेरे इस का फिल्मी फिल्मी शूटिंग कर देंगा सर आप चलिए सर मुझे बुलाईए आरनव जी एक बार अपने चैनल पे बुलाईए मुझे पांस स्टाडिस्टिक्स पे बात करूँगा ग्राफ के साथ बात करूँगा डेटा के साथ बात करूँगा आपके साथ उसके बाद अगर आपकी बोल दीना बंद कर दीना सर तो मेरा नाम बागी श्रदानन नहीं मैं बीजेपी का अगेंस्ट नहीं सर मैं बीजेपी गॉवर्नेंस का अगेंस्ट हूँ मुझे नहीं लगता भगवा पेनने से ही मैं हिंदुत का पैचान घरा जाएगा मेरे अंदर बहुत हिंदुत हुए कमाल की बाद देखे मेरी आखरी लाइन है गौर से सुनियेगा सर श्रदानन पती मेरा नाम है जाती से मैं ब्रामन हूँ पढ़ाओं क्रिश्चन स्कूल से सेंड मेरी इंगलिश आइज स्कूल और गर्व से कहता हूँ सर फादर हुआ करते हूँ वहाँ पे फादर गॉलवर्ट फटैडो अब नहीं रहे सर हमारे फॉर्मर प्रिंसिपल क्या कमाल की सिख्षा दिये सर इतने आईटियन से निकलते हैं सर कभी आपनों की जरुवत नहीं पड़ी सर मुझे ताज्यूब लगता है अंगूटा चापके नीचे एमटेक वाला बंदा काम कर रहा है और हम उनको सुन रहे है what the hell is going on सर कहा है आपके अच्छे दिन बुलाइए न सर एक बर चैनल में आपके जितने भी प्रवक्ता है न सर जितने भी प्रवक्ता है अगर दस मिट का टाइम दे दे न सर उनकी बोलनी बणकर दूगा जैन जाए भारत मैं जानताओं बहुत सारे लोग मेरे बातों से शाद नराज हो पर नराज होना आपका काम है सर मेरा नी सही मुंद्धे पर तो में बात करूँगा जो नजाइज बात लगती उसका तो में करूँगा सर रेबल हूँ तो रेबल की तरह पेशाओंगा जैन जै भारत अगले मुद्दा दो या तीन दिन के अंदर स्टैट्स के साथ आऊंगा सर और मेरे दोस्तों मैं दोबारा एक रिक्वेस्ट करता हूँ काइंडली अगर आप लोगों के पास कोई कॉंटेक्स है मेरे वीडियो तमाम पॉलिटिकल ग्रुप्स के पास भेजें एक मंच पे आने का मौका दें इन्हें बताऊंगा सर इन्हें बताऊंगा इन्होंने जारकंड के लिए क्या किया है इन्होंने बंगाल के लिए क्या किया है